Hi guys, नमस्ते, welcome to my YouTube channel Ribhya Dreams. कैसे हो आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो गाइस, आज मैं कर रही हूँ Durga Puja Sasthi makeup look, क्योंकि आज से Durga Puja makeup look series start हो चुका है मेरे इस चैनल पे। तो आज का ये पूरा मेकअप लुक मैंने कंप्लीट किया हुआ है अंडर 200 रुपीज़ के प्रोडक्ट के साथ। तो चलिए इस मेकअप लुक को आज स्टार्ट करते हैं। मेकअप से पहले मैंने अपने हेयर को अच्छे से सिक्योर कर लिया है ताकि ये मेकअप करते वक्त डिस्टर्ब ना करे।
तो फर्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का राइस ब्राइटनिंग टोनर। इसे मैं अपने फेस और नेक पे अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पर मॉइस्चराइज़र के लिए आज यूज़ किया हुआ है गुड वाइब्स का saffron day cream. Guys, as a day cream ये बहुत अच्छा है और अच्छे से फेस को मॉइस्चराइज भी करता है। डेली बेस के लिए आप कोई अच्छी सी क्रीम लेना चाहते हो तो आप इसे एक बार ट्राई करके ज़रूर देख लेना और अच्छे से फेस को ब्राइटन अप भी करता है मॉइस्चराइज करने के साथ साथ। तो मैंने इसे अप्लाई कर लिया क्योंकि मेकअप से पहले एक अच्छा सा मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर एज अ प्राइमर यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा जेल, जो कि है पतंजलि ब्रांड का। तो आप कोई भी ब्रांड का एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो एज अ प्राइमर। तो मैं इसे अपने फेस नेक पे अच्छे से अप्लाई कर ले रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही अच्छा प्राइमर का काम करता है। इसके बाद नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ आज CC cream. मैं आज कोई भी फाउंडेशन यूज़ नहीं कर रही हूँ। इसमें जो मेरा शेड नंबर है ब्रॉन्ज है और इसे मैं अप्लाई कर ले रही हूँ। आपको मेरे स्किन टोन से एक दो शेड लाइटन अप दिख रहा होगा, बट गाइज ऐसा नहीं है। इसे मैंने एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर लिया है तो ये एकदम से मेरे स्किन से मिक्स एंड मैच हो गया था। मैंने आज जो ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ किया हुआ है इसे मैंने NY Bae brand से लिया हुआ था। 99 रुपीज़ का है ये वाला ब्यूटी ब्लेंडर, बहुत अच्छी क्वालिटी का है। तो इसे मैं अच्छे से अप्लाई करके अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। पूरा मेकअप मेरा ब्लेंड हो चुका है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर। गाइज ये वाला कंसीलर बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। एज अ 200 रुपीज़ में आप कोई अच्छा सा कंसीलर लेना चाहते हो तो ये वाला कंसीलर आप ले सकते हो क्योंकि ये क्वालिटी वाइज बहुत ही अच्छा है, अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। इसका टेक्सचर बहुत ही क्रीमी है और मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैं इसे हमेशा यूज़ करती हूँ। और अच्छे से मैंने इसे भी ब्लेंड कर लिया है। आप देख सकते हो कितना ईजिली ये ब्लेंड हो चुका है मेरी स्किन में। तो इन बाद पूरे मेकअप को मुझे अच्छे से सेट करना है। तो आज मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लूज़ पाउडर, लैक्मे ब्रांड का रोज़ लूज़ पाउडर। इसमें मैंने जो शेड नंबर लिया हुआ है सॉफ्ट पिंक है गाइस, 2-4 शेड इसमें आपको मिलेंगे। तो इसमें से थोड़ा सा प्रोडक्ट लेकर के मैं अप्लाई कर रही हूँ।
फेस के ऊपर अच्छे से आप देख सकते हो पूरे इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। पहले जहाँ जहाँ पर आपने कंसीलर यूज़ किया था वहाँ वहाँ पर अप्लाई कर लेना है। फिर 1 से 2 सेकंड के लिए आपको इसे छोड़ देना है। और एक ब्रश की हेल्प से मैंने नेक के ऊपर भी अप्लाई किया हुआ है, क्योंकि नेक पर भी मैंने CC cream apply किया था जाए। तो इसके बाद मैंने फेस के ऊपर जो एक्स्ट्रा पाउडर था उसे हटा दिया है क्लीन ब्रश की हेल्प से और अच्छे से है। तो आप देख सकते हो कितना फ्लॉलेस लग रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे थोड़ा सा पाउडर ले करके मैं अंडर आई एरिया के नीचे अप्लाई कर रही हूँ, क्योंकि मुझे आई मेकअप करना है। आई मेकअप के लिए ये मैंने यहाँ पे हिलारिया रोडा का पैलेट लिया हुआ है और आईब्रो के लिए भी। तो इसमें से मैंने एक ईयरबड की हेल्प से मैंने यहाँ पर आईब्रो को अच्छे से फिल कर लिया है। और एक क्लीन ईयरबड के ऊपर मैंने एक मैट मैरून कलर की आई शेडो लेकर के इसे आईलिड के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। और यहाँ पर अच्छे से ये ब्लेंड भी हो रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने एक गोल्डन ग्लिटर शेड लिया हुआ है और इसे अप्लाई कर रही हूँ यहाँ पर हाफ आईलिड के ऊपर। बहुत ज़्यादा इसे अप्लाई नहीं करना है। तो आप देख सकते हो कितने ईजिली प्रोसेस में ये आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। और एक क्लीन ईयरबड की हेल्प से मैंने यहाँ पर जो हार्श लाइन था उसे अच्छे से मैं क्लीन कर रही हूँ ताकि मेरा आई मेकअप बहुत ही अच्छा लगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर आई मेकअप कंप्लीट कर लिया है। अब आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। आईलाइनर के लिए मैंने यहाँ पर मैबलिन का आईलाइनर लिया हुआ है। गाइस ये एक वाटरप्रूफ आईलाइनर है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का। इसकी हेल्प से मैं आज यहाँ पर विंग लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ अपनी आंखों के ऊपर, क्योंकि फेस्टिव सीजन में थोड़ा सा विंग लाइनर अच्छा लगता है। और एज अ डेली बेस मुझे विंग लाइनर अप्लाई करना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि मेरी आईज थोड़ी सी हुडेड है इस वजह से, लेकिन फेस्टिव सीजन में चलता है। तो इसे मैं अप्लाई करके अच्छे से आप देख सकते हो विंग लाइनर मैंने बना लिया है और मेरा आई मेकअप कंप्लीट हो गया है। तो एज अ बिगनर हो आप, आई मेकअप बिल्कुल नहीं आता आपको, तो आप ये वाला प्रोसेस फॉलो करके आई मेकअप कंप्लीट कर सकते हो। कलर आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो अपने आउटफिट के हिसाब से। इसके बाद मैंने काजल अप्लाई किया हुआ लैक्मे ब्रांड का। ये बहुत अच्छी क्वालिटी का काजल है। आंखों में अप्लाई होने के बाद एक कूलिंग सा इफेक्ट देता है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। और काजल अप्लाई करने के बाद मैंने एक क्लीन ईयरबड के ऊपर सेम ये मैरून कलर का आईशैडो लिया हुआ है और इसे अपने लोअर लेस लाइन के नीचे अप्लाई कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। अब मैं मस्कारा के लिए यूज़ कर रही हूँ NY Bae का मस्कारा। ये बहुत अच्छा क्वालिटी का मस्कारा है। एज ए 200 रुपीज़ में आपको कोई अच्छा सा मस्कारा चाहिए तो आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हो। ये अच्छे से आईलैशेस को कर्ल करता है, वॉल्यूम प्रोवाइड करता है और मेरा तो ऑल टाइम फेवरेट है। एज अ डेली बेस में इसे अप्लाई ज़रूर करती हूँ क्योंकि ये आईलैशेस को ना बहुत ही अच्छे से कर्ल करता है, वॉल्यूम करता है। तो इसे मैंने अप्लाई कर लिया है और एक्स्ट्रा जो फॉल आउट हुआ था, पाउडर वगैरह जो मैंने अप्लाई किया था उसे अच्छे से क्लीन कर ले रही हूँ एक क्लीन ब्रश की हेल्प से। अब नेक्स्ट इसी आई शेडो पैलेट में से एज ए ब्लश मैं अप्लाई करने वाली हूँ। ये मैरून कलर में थोड़ा सा लेकर के एज ए ब्लश इसे अप्लाई कर रही हूँ। आपको थोड़ा थोड़ा सा ही प्रोडक्ट पहले अप्लाई करना है, एक साथ बहुत सारे प्रोडक्ट नहीं लेने हैं, नहीं तो आपका मेकअप खराब हो सकता है। एज अ ब्लश मैंने इसे अप्लाई कर लिया है और एज अ हाईलाइटर भी सेम इसी आई शेडो पैलेट में से मैं लेने वाली हूँ ये ग्लिटर गोल्डन कलर। तो इसे पहले मैं फिंगर टिप की हेल्प से अपने नोज़ के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ बहुत ही पिगमेंटेड है गाइस, तो आपको थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेना है। कोई भी प्रोडक्ट आप पहले हल्का हल्का सा यूज़ करके उसे ब्लेंड करो, उसके बाद फिर दोबारा अप्लाई करो, तो मेकअप बहुत फ्लॉलेस लगता है। तो इसे मैंने अप्लाई कर लिया है। और ये वाला आई शैडो पैलेट मैंने फ्लिपकार्ट से 130 रुपीज़ में परचेज़ किया हुआ था। इसमें एक आई शैडो कलर मुझे टूटा हुआ ही रिसीव हुआ था और उस टाइम कोई भी मतलब इसे रिटर्न करने का ऑप्शन नहीं था, तो बस मैंने इसे रख लिया क्योंकि क्वालिटी इसकी अच्छी थी। इसके बाद हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है मैंने अच्छे से। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा लूज़ पाउडर एक क्लीन ब्रश के ऊपर लेकर के पूरे फेस के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। आप भी ऐसा प्रोसेस कर सकते हो, जब आपका मेकअप पूरा कंप्लीट हो जाए तो एक कॉम्पैक्ट या फिर लूज़ पाउडर एक क्लीन ब्रश की हेल्प से पूरे फेस के ऊपर अच्छे से अप्लाई कर लेने से क्या होता है कि मेकअप और भी ज़्यादा फ्लॉलेस लगता है। इसके बाद मैंने NY Bae की लिक्विड लिपस्टिक अप्लाई की हुई है। इसका शेड है मैरून और ये बहुत अच्छी क्वालिटी की लिपस्टिक है गाइज। इसके अंदर आपको जोजोबा ऑयल मिल जाता है जो आपके लिप को अच्छे से मॉइस्चराइज रखता है और अच्छे से 7 से 8 घंटे तक आपके लिप के ऊपर टिका रहता है ये वाला लिपस्टिक। तो एक बार आप लोग ट्राई ज़रूर करिएगा। और ये वाला लिपस्टिक मैंने परचेज़ किया हुआ था 199 रुपीज़ में पर्पल से। तो ये बहुत अच्छी क्वालिटी की लिक्विड लिपस्टिक है। तो इसके बाद पूरा मेकअप लुक मेरा कंप्लीट हो चुका है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं अब चेंज करके आपसे मिलती हूँ। तो यहाँ पर मैंने आज मैरून कलर का कुर्ता पेयर किया हुआ है और एक छोटी सी इयरिंग जो कि डे टाइम के लिए परफेक्ट होता है। और Sasthi Makeup लुक में मुझे ये लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। आप बताइएगा कि आपको कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताना। और थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करना। और साथ ही साथ मेरे चैनल पे अगर आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ज़रूर हिट कर देना। सो गाइज़ अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते, bye bye, love you, till then take care.